हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Om computer and technical institute में। आज हम आपको बताएंगे computer में बिना एंटीवायरस के कैसे हम वायरस फाइलों को खोजते हैं और उन्हें अपने computer से डिलीट करते हैं। तो आइए सीखते हैं computer में वायरस फाइलों को khojna. वायरस फाइल खोजने के लिए आपको अपने स्क्रीन पे रन कमांड को ओपन करना होगा। रन कमांड को ओपन कैसे करते हैं, तो सबसे पहले आपको कीबोर्ड से विंडो की के साथ आर का प्रयोग करना पड़ेगा। जैसे ही आप विंडो की के साथ आर का प्रयोग करेंगे तो आप देखेंगे आपकी स्क्रीन पे रन कमांड ओपन हो चुका है और इसमें आपको टाइप करना होगा P R E F E T C H. जैसे ही आप टाइप करेंगे तो आपको नीचे दिख रहा होगा ओके बटन। आप माउस से ओके बटन पे क्लिक करेंगे। जैसे ही आप ओके करेंगे तो आप इसके देखेंगे आपके स्क्रीन पे जितने भी वायरस फाइलें हैं वो सब आपके स्क्रीन पे दिखाई देने लगी हैं। अब इन फाइलों को डिलीट करने के लिए आपको फिर से शॉर्टकट की कंट्रोल के साथ ए का प्रयोग करना पड़ेगा। जैसे ही कंट्रोल प्लस ए आप दबाएंगे तो आप देखेंगे सभी फाइलें आपके स्क्रीन पे सेलेक्ट हो चुकी हैं। अब इन फाइलों को डिलीट करने के लिए आप अपने कीबोर्ड से डिलीट बटन का प्रयोग करेंगे। जैसे ही आप डिलीट बटन दबाएंगे तो आप देख सकते हैं आपकी स्क्रीन से वायरस फाइलें डिलीट हो चुकी हैं। अब वो सभी फाइलें आपकी रिसाइकिल बिन में जा चुकी हैं। अब हम रिसाइकिल बिन को ओपन करेंगे। तो रिसाइकिल बिन को ओपन करने के लिए आपको पहले इस विंडो को क्लोज करना होगा। तो आप देखेंगे यहाँ ऊपर आपका एक क्रॉस का चिन्ह बना है जिसे हम क्लोज कहते हैं। आप इस पे माउस से क्लिक करेंगे तो आपका ये ओपन विंडो बंद हो जाएगा। अब आप देखेंगे यहाँ हमारे डेस्कटॉप पर आ चुके हैं। डेस्कटॉप पर आपको यहाँ एक रिसाइकिल बिन का ऑप्शन दिखेगा। आप माउस इस पे लाएंगे और इस पे माउस से डबल क्लिक करेंगे तो आपकी स्क्रीन पे रिसाइकिल बिन ओपन हो जाएगा और आप देखेंगे कि जितनी भी वायरस फाइलें थीं वो डिलीट होके हमारे रिसाइकिल बिन में आ चुकी हैं। अब इन सभी फाइलों को रिसाइकिल बिन से डिलीट करने के लिए आप ऊपर स्क्रीन पर आएंगे और आपको यहाँ कॉर्नर पे एक ऑप्शन दिखेगा एम्प्टी रिसाइकिल बिन। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ स्क्रीन पे आपके है। हम माउस से इस पर क्लिक करेंगे और उसके बाद आपसे पूछेगा, आप सभी फाइलों को परमानेंट डिलीट करना चाहते हैं तो यस, नहीं तो नो। तो हम यहाँ यस पे क्लिक कर देते हैं और आप देख सकते हैं कि हमारे रिसाइकिल बिन से सभी वायरस फाइलें डिलीट हो चुकी हैं। अब इस ओपन विंडो को भी हम यहाँ ऊपर से बंद कर देते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं क्लोज बटन है। अब आप पुनः अपने डेस्कटॉप पर आ जाएंगे। तो ये था हमारा computer में virus file को khojna और उन्हें डिलीट करना। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और बहुत सी जानकारियों के साथ।